सद्गुरु नमस्कर, श्रात करने का क्या महतुए है? जीवन की अभिवक्ति ऐसी है, आपके समझने के लिए मैं इसके दो हिस्से कर रहा हूँ, एक जीवन और एक भौतिक जीवन होता है। बहुतिक जीवन की अभिवक्ति को देखें, तो बहुतिक जीवन उर्जा, जिसे आमतोर पर प्राण कहते हैं, उसकी पांच बुनियादी अभिवक्तियां हैं। दस हैं, पर उससे जटिल हो जाएगा, पांच बुनियादी अभी व्यक्तियां, इन्हें समान, प्राण, उडान, अपान और व्यान कहते हैं। मान लीजे, कोई डॉक्टर किसी व्यक्ति को देख रहा है, और उसने एक निशित पल में घोशित कर दिया, कि वो मर चुका है। प्राण निकलता है, उसके बाद 6-12 घंटे के बीच उडान निकलता है। ये 8-18 घंटे के बीच निकल जाता है। व्यान, जो प्राण की संरक्षक प्रकृती है, उसके बाद निकलने लगता है। वो 11-14 दिन तक निकलता रह सकता है। अगर वो एक सामाने मृत्यू हो तो, यानि अगर कोई अधिक आयू से मरा, जीवन के कमजोर होने से गया, ऐसे व्यक्ति के लिए 11-14 दिन तक शरीर में कुछ प्रक्रियाएं होंगी, जिनसे पता चलता है कि जीवन का कोई तत्व बाक वो मर गया, जरूरी नहीं कि शरीर पूरी तरह कोचल चुका है, शरीर बचा हुआ है, उस जीव के स्पंधन 48-90 दिनों तक रहेंगे। तो उस समय तक आप उस जीव के लिए कुछ चीज़ें कर सकते हैं, आप उस जीव के लिए क्या कर सकते हैं। देखे, मृत्यू होने प नुभव ये है कि उसने शरीर छोड़ दिया है, और क्योंकि वो शरीर छोड़ चुका है, अब आप उससे जुड़ नहीं सकते, आप उसे पहचान नहीं सकते, और अगर वो वापस आ जाए तो आप डर जाएंगे, जिनसे आपको प्रेम है अगर वो वापस आ जाएं, तो प्रेम है होगा, प्रेम नहीं, क्योंकि आपका संबंध या तो उनके शरीर से है, या उनके चेतन, मन और भावनाओं से, ये चीजें पीछे छूड़ गई है, शरीर पीछे छूड़ गया है, और चेतन, बुद्धी और समजदार मन पीछे छूड़ गया है, अब मन के रू जो एक निश्यत रूप में अभी व्यक्ति पाती हैं, समस्दार मन नहीं है। जब समस्दार मन नहीं होता, अगर आप सुखतता की एक बूंद ऐसे मन में डालें, जिसके पास समझ की शम्ता नहीं है, बुद्धी नहीं है, तो ये सुखतता लाख गुना बढ़ जाएगी। और नहीं जानता की वापस कब आना है, जब तक वो ठक नहीं जाता और खेलने की शक्ती नहीं बचती, तब तक वो खेलना चाता है, क्योंकि उसके पास ज़रूरी समझ नहीं है कि ये जाने का समय है। इसी तरह ये एक चरम स्थिती है, वे बच्चों से कहीं आगे होते हैं उनमें समस्दार मन पूरी तरह गायब होता है तो अब आप उनमें जो भी गुन डालेंगे वो लाखों गुना बढ़ जाएगा इसे ही नर्क और स्वर्ग कहा जाता है अगर आप एक सुखद स्थिती में होते हैं तो इसे स्वर्ग कहते हैं अगर आप एक अप्रिय स्थिती में होते हैं तो उसे नर्क कहते हैं ये भौगोलिक स्थान नहीं है ये अनुभव के स्तर की सचाईया है जिनसे शरीर से अलग हो चुका जीव गुजरता है लेकिन ये करने की कोशिश करते हैं आज उसे कितने अच्छे से किया जाता है या कितने हासेपद तरीके से वो एक अलग बात है लेकिन इसका पूरा विज्ञान है कि अलग-अलग स्तरों पर क्या करना है पहली चीज जो आपको देखने चाहिए परंपरा है पता नहीं मुंबई में अभी करते हैं या नहीं शायद नहीं पर अगर कोई मरता है तो कुछ लोग होंगे जो सबसे पहले शव के पैर के अंगूठों को साथ बांदेंगे आप अभी ऐसा करते हैं या नहीं हाँ ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि पैर के अंगूठों को बांधना मुलाधार को एक तरह से कस देता है जिससे वो जीव एक बार फिर शरीर में नहीं घुस सकता या घुसने की कोशिश नहीं कर सकता क्योंकि वो जीव इस जागरुकता के साथ नहीं जिया है कि ये मैं नहीं हूँ उसने हमेशा ये विश्वास किया ये मैं हूँ हलाकि वो बाहर आ गया है वो शरीर में मौझूद किसी भी छेद के जरिये घुसने की कोशिश करता है खास कर मुलाधार से क्योंकि वहीं जीवन पैदा होता है और जब शरीर ठंडा होने लगता है तो इकलोती जगे जहां आखिर तक गर्माहट रहती है वो आखरी बिंदू हमेशा मुलाधार होता है तो वो वापस जाने की कोशिश करता है इससे बचने के लिए पहली चीज है पैर के अंगुठों को बांधना ताकि ये कोशिश नहीं होगी क्योंकि शरीर छोड़ने की प्रक्रिया के कई चरण होते है पारंपरिक रूप से हमेशा ये कहा जाता है कि किसी के मरने के डेड़ घंटे या अधिक से अधिक चार घंटे के अंदर शरीर को जला देना चाहिए क्योंकि ये कोशिश चलती रहती है जीवित लोगों के लिए भी ये सच है अगर आपका कोई बहुत प्रिये मर गया है आप जानते हैं कि वो मर गया है मगर आपका मन चालने चलने लगता है शायद वो अभी उठकर बैट जाए शायद कोई चमतकार हो जाए शायद भगवान आकर अभी कुछ अच्छा कर दें किसी के साथ कभी ऐसा नहीं हुआ है मगर फिर भी मन ये खेल खेलता है क्योंकि उस व्यक्ति के लिए हमारी भावना है और यही उस जीव के लिए भी सच है जो शरीर से निकला है वो भी मानता है कि वो अब भी शरीर में वापस जा सकता है अगर आप इस नाटक को रोकना चाहते हैं तो पहली चीज है शरीर को जला देना डेड़ घंटे में मगर उन दिनों गाउं में ये बताने के लिए कोई डॉक्टर नहीं होता था कि वो मर गया है किसी को चिता पर लिटा कर आग लगाई तो वो आदमी उठकर बैठ गया क्योंकि वो मरा नहीं था ऐसी चीजें हो चुकी हैं इसलिए समय को चार घंटे तक बढ़ाया गया ताकि ऐसी गलतियां ना हो मगर जितनी जल्दी संभव हो शरीर को जला देना चाहिए क्रिशी समुदायों के लोग दफनाने का फैसला करते थे क्योंकि वे अपने पूरवजों और उनके शरीरों को उस मिट्टी में वापस डाल देना चाहते थे जो उन्हें भोजन देती थी आपको समझना चाहिए कि हम जिंदा रहने के लिए खेती करते थे उस जमीन से हमें भोजन मिलता था उस जमीन के एक अंश को ही हमने इस शरीर के रूप में धारन किया है तो वे इस मिट्टी को उसी मिट्टी में वापस डालना चाहते थे कहीं और नहीं आप हमेशा उसे अपनी ही जमीन में दफनाते थे कभी किसी और की जमीन में नहीं क्योंकि इसी जमीन से आपको भोजन मिलता था आज आप हर चीज स्टोर से खरीद कर खाते हैं आप नहीं जानते कि वो कहां से आ रही है इसलिए अपनाना कोई अच्छी चीज नहीं है उस समय एक निश्चित प्रक्रिया होती थी और उसे जल्द से जल्द करने के लिए हमेशा नमक और हल्दी डाला जाता था ताकि वो तेजी से मिट्टी में मिल जाए मगर शव को जलाना एक अच्छी चीज है क्योंकि उससे बात खत्म हो जाती है आप देखेंगे कि जब परिवार में कोई मृत्य होती है लोग रोपीट रहे होते हैं और तरह तरह की चीजें करते हैं जैसे ही शव जलाया जाता है लोग घर वापस जाते हैं सब कुछ शांत होता है कुछ समय तक कोई नहीं रोता क्योंकि अचानक सच से सामना होता है सब खत्म हो चुका है खेल खत्म यह सिर्फ आपके लिए नहीं है यह उस अशरीरी प्राणी के लिए भी है जिसने अभी शरीर छोड़ा है क्योंकि वो भी इस ब्रह्म में होता है कि वो वापस जा सकता है वो रुख जाता है जो एक अच्छी चीज है और ये पका करने के लिए बहुत सी रस्मे हैं कि आप किसी तरह उस विवेखिन मन में मिठास की एक बून डाल दें ताकि वो मिठास कई गुना हो जाए और वे आराम से रह सकें या अपने बनाए में रह सकें रस्मों के पीछे यही मकसद है अगर सही तरीके से करें तो